Hello everyone, welcome back to the another brand new video of on record Aman. तो आज हम बात करेंगे India की best top four premium hatchback cars under seven lakh के बारे में। तो अगर आप भी इस ईयर 2021 में Premium Hatchback car लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें। इसमें हम चार Premium Hatchback Cars की बात करेंगे जो इस साल आपको लेनी चाहिए। इस वीडियो में हम जो कार फोर्थ नंबर पे हैं उससे शुरू करके नंबर वन तक जाएंगे। तो अगर आपको पूरी इन्फो चाहिए तो इस वीडियो का लास्ट तक तो देखना ही पड़ेगा। और आपकी फेवरेट कार इन चारों में से क्या है, और अदर देन दिस अगर आपको लगता है कि इस सेगमेंट में बेस्ट कार है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। वीडियो कहीं भी किसी भी पार्ट पर आपको अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक करें। और अगर आपका कोई भी बंदा सर्कल में, अ, जो Premium Hatchback car लेना चाहता हो इस सेगमेंट की कार, तो उनको प्लीज़ ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो सबसे पहली गाड़ी और शुरुआती गाड़ी की बात हम करना चाहेंगे तो शुरुआत हो रही है आज की वीडियो में मारुति बलेनो से। तो बहुत लोग जो बलेनो लवर्स होंगे वो लोग हो सकता है <clears throat> जो हेट कमेंट्स करें नीचे कमेंट बॉक्स में, क्योंकि बलेनो काफ़ी लोगों को पसंद आई है, मार्केट में काफ़ी अच्छा उसने रिस्पॉन्स दिखाया है and it is one of the best selling premium hatchback cars in the market, इसमें कोई दो राय नहीं है। बट इंडियंस को मारुति पे कुछ अलग ही भरोसा है। नो डाउट मारुति ने अपनी इमेज ऐसी बनाई है, बट, uh, अब, अब आज के टाइम पे जो, अ, यूथ है या फिर जो, अ, बायर्स हैं वो जो आपका बिल्ड क्वालिटी है उस पर भी ध्यान देने लग गए हैं। तो माइलेज इज़ नॉट एवरीथिंग। तो शीट की क्वालिटी डिग्रेड कर कर के माइलेज अपग्रेड करने में कोई रॉकेट साइंस नहीं है। तो वही मारुति यूज़ करती है और मारुति बलेनो को सिर्फ इस वजह से मैंने उसको फोर्थ नंबर पर रखा है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा वाहियात क्वालिटी है उसकी। ग्लोबल एनकैप रेटिंग थ्री स्टार है उसकी, जो कि किया को भी मिली है। किया की उतनी लगती नहीं है बलेनो जितनी, बट अब जो ग्लोबल एनकैप में रे, रे, रेटिंग दी है वो सेम ही है, ठीक है। तो मारुति बलेनो रहने वाली है फोर्थ नंबर पे और सात लाख की रेंज में आपको सिग्मा और डेल्टा पेट्रोल मिल जाएगा। डीजल इंजन मारुति ने बंद कर ही दिया है, तो सिग्मा पेट्रोल आपको दिल्ली में ऑन रोड साढ़े छः लाख के आसपास पड़ता है। उसमें आपको सारे नॉर्मल फीचर्स जो बेसिक फीचर्स होते हैं, A B S plus E B D, two airbags और फ्रंट की दो पावर विंडोज़ मिल जाती हैं। तीन साल की वारंटी कंपनी अपनी इस कार पे दे रही है और इसका माइलेज अराउंड बीस से बाईस किलोमीटर पर लीटर निकल जाता है पेट्रोल में। वहीं अगर मैं डेल्टा मॉडल की बात करूँ तो वो कुछ सवा सात लाख के अप्रॉक्स आता है, साढ़े छः लाख एक शोरूम प्राइस है उसका। इसमें सिग्मा फीचर्स तो आपको मिल ही जाते हैं, पर उसके अलावा एक नया म्यूज़िक सिस्टम इंट्रोड्यूस किया गया है जिसमें सेंसर्स हैं, अब बटन्स हटा दिए गए हैं, नॉब्स वगैरह हटा दिए गए हैं, प्लस चार स्पीकर इसके अंदर मिलते हैं। और सबसे अच्छी बात है उसमें हेलोजन हेडलैम्प्स हटा के प्रोजेक्ट प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स एलईडी वो भी ऐड कर दिए गए हैं, जिसकी वजह से इनका इसका लाइटिंग रिस्पॉन्स रात में बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो चुका है। और डिफॉगर और वाइपर इसके अंदर आपको पीछे मिल जाते हैं। तो ये है आपका डेल्टा और सिग्मा के कुछ फीचर्स। बाकी ये बहुत ही ज़्यादा लो मेंटेनेंस कार है, जैसे कि मारुति के बारे में सब जानते ही हैं, और इसके मैकेनिक्स आपको हर जगह मिल जाते हैं, एक इसका बहुत बड़ा एडवांटेज है। बाकी बूट स्पेस इसका थ्री थ्री नाइन लीटर्स का आपको मिल जाता है। और सेम कार आपको टोयोटा भी ऑफर कर रही है, उसको रीबैच करके एज ग्लैंजा सेम प्राइस पे। तो बहुत लोग टोयोटा पे विश्वास करके कि टोयोटा की बिल्ड क्वालिटी अच्छी है वहाँ जाते हैं, बट मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि दोनों ही गाड़ियाँ सेम प्लांट में बन रही हैं, सिर्फ नाम चेंज है इनका। हाँ, अगर आप सर्विस के मामले में बोलना चाहते हो कि टोयोटा की ज़्यादा सर्विस अच्छी है तो आप वहाँ जा सकते हो, नो डाउट, बट दोनों ही गाड़ियाँ बिल्कुल सेम है। तो थर्ड नंबर पे गाड़ी जो रहने वाली है वो है फोर्ड की फीगो। काफ़ी ज़्यादा इग्नोर्ड प्रोडक्ट है मार्केट में, क्योंकि जो बायर्स हैं उनकी थिंकिंग ये है कि फोर्ड जो ब्रांड है वो काफ़ी हाई मेंटेनेंस ब्रांड होगा, उस वजह से लोग फोर्ड फीगो पे जाते नहीं हैं। बट इसमें मतलब फोर्ड फीगो में 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन इस रेंज में आपको मिल जाता है। इसमें आपको दो वेरिएंट मिल जाएंगे, एक तो एम्बिएंट और एक टाइटेनियम। तो मेरे को तो बहुत ही वैल्यू फॉर मनी कार लगती है, परफॉर्मेंस वाइज भी। लुक्स बहुत अच्छे नहीं है बट अच्छी है, मतलब परफॉर्मेंस तो बहुत अच्छी है इस गाड़ी की। तो और फोर्ड का इंजन आपको पता ही है बहुत लॉन्ग लास्टिंग होता है, बहुत लंबा चलता है। अगर जो लोग इको स्पोर्ट को जानते होंगे, इको स्पोर्ट काफ़ी ज़्यादा चलती है, कॉम्पैक्ट एस यू में काफ़ी ज़्यादा नाम है उसका, तो फिर उस हिसाब से ही फोर्ड के इंजन का अंदाज़ा लगा सकते हो। तो अगर मैं एम्बिएंट मॉडल का की बात करूँ तो वो अराउंड सवा छः लाख के आसपास ऑन रोड आ जाता है दिल्ली में। 19 किलोमीटर की माइलेज ये निकाल देता है पेट्रोल के इंजन पे। और इसको जो एम्बिएंट मॉडल है वो बेस मॉडल रहता है, उसमें आपको सारे कॉमन फीचर्स जो है वो मिल जाएंगे, जैसे A B S, electronic brake distribution, दो एयर बैग्स और फ्रंट की दो पावर विंडोज़, पावर स्टीयरिंग और एडजस्टेबल सीट्स वगैरह आपको मिल जाती है मिल जाती हैं। और अगर मैं टाइटेनियम मॉडल की बात करूँ तो वो करीब सवा सात लाख रुपए के आसपास ऑन रोड पड़ता है। और इसका भी एक शोरूम साढ़े छः के आसपास रहता है। इसमें बस पावर विंडोज़ चारों मिल जाती हैं और पुश स्टार्ट बटन मिल जाता है, फुल म्यूज़िक सिस्टम मिलता है, अलॉय व्हील मिलता है, सेंट्रल लॉकिंग मिलती है, टर्न इंडिकेटर्स ओ ओ आर वी एम पे मिल जाते हैं और बाकी बेस मॉडल के फीचर्स तो रहते ही हैं। तो मुझे जो बेस्ट लगता है ना, मतलब आप देख लो, बलेनो से भी ज़्यादा फीचर्स हैं इसके अंदर। जो कहते हैं ना कि बलेनो में बहुत ज़्यादा फीचर्स मुझे खुद को लगते थे, बट पुश स्टार्ट बटन इसमें दे दिया और आपको अलॉयज़ एक्स्ट्रा मिल रहे हैं इसमें बलेनो से टाइटेनियम मॉडल में। तो आप लोग इस पर जा सकते हो, मतलब इसको भी कंसिडर आप लोगों को करना चाहिए।
बाकी <clears throat> अगर मैं इसके कर्व वेट की बात करूँ तो कुछ 1040 के जीज़ का इसका कर्व वेट है, लगभग लगभग i20 जितना ही है, बट इसका माइलेज i20 से काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। मतलब i20 14 तक का माइलेज निकालती है मैक्सिमम, और इसका माइलेज 16-17 आ जाता है अगर मैं प्रैक्टिकली बात करूँ तो। बाकी जो उसका ग्लोबल एन कैप रेटिंग है 4 स्टार्स है, which is good, which is मतलब अबव एवरेज, बलेनो से तो काफ़ी अच्छा ही है। तो you can consider Ford Figo if you want to premium buy a premium hatchback car.
तो सेकंड नंबर पर रहने वाली है वोक्सवैगन की पोलो। तो ट्रेंड लाइन जो मॉडल है, बेस मॉडल, वो आपको मिल जाता है ये कुछ सिक्स लाख नाइन्टी थाउजेंड के आसपास इन दिल्ली ऑन रोड। बाकी ग्लोबल एन कैप रेटिंग इसकी भी आपको फोर आउट ऑफ फाइव मिल जाती है, तो काफ़ी सेफ कार है ये, अबव एवरेज तो है ही। और पावर का तो क्या ही बताएं, इसका डिज़ाइन ऐसा है कि यूथ के दिल की रानी है ये गाड़ी। और माइलेज ऑलमोस्ट आपको सत्रह के आसपास मिल जाता है, सोलह सत्रह यही माइलेज निकालती है। बाकी तो सबको डिपेंड करता है आपकी राइडिंग, जो भी ड्राइविंग कैसी है आपकी, उस पर डिपेंड करता है। बाकी अगर मैं वेट की बात करूँ तो one zero seven two K G weight मिल जाता है, फोर्ड फीगो से हल्का सा ज़्यादा, i20 के ऑलमोस्ट बराबर आप लगा लो तो उतना मिल जाता है, बट i20 से काफ़ी अच्छा माइलेज ये देती है। और बेस मॉडल ही आपको सिर्फ इस प्राइस में मिलेगा, वो होगा वन लीटर पेट्रोल इंजन के साथ, तो नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन होगा, टर्बो पेट्रोल इंजन नहीं मिलेगा इस रेंज में आपको। बाकी इस मॉडल में आपको सारी ही बेसिक फीचर्स जैसे A B S, E B D, parking sensors, दो air bags, front power window, power steering, ये सब आपको मिल जाता है। तो Volkswagen Polo is a good choice. बाकी इसके पार्ट्स वगैरह जो हैं वो थोड़ा सा महंगे आते हैं यार, महंगे तो Hyundai i20 के भी हैं, तो जब इसमें आप लोग जा सकते हैं अगर आपको कोई एक रिलायबल और परफॉर्मेंस ओरिएंटेड गाड़ी चाहिए तो। तो अब बारी आ गई है इस लिस्ट की सबसे अच्छी गाड़ी, यानी the best premium hatchback car in this range. तो नाम तो आप लोगों ने पढ़ ही लिया है, तो ये टाटा अल्ट्रोज। टाटा अल्ट्रोज मेरी फेवरेट और बेस्ट कार है इस रेंज में। ग्लोबल एन कैप फाइव स्टार रेटिंग मिली है इसकी, तभी इसको गोल्ड स्टैंडर्ड बोलते हैं, गोल्ड स्टैंडर्ड कार। तो India safest premium hatchback car है टाटा अल्ट्रोज, और काफ़ी लो मेंटेनेंस कार भी है। मुझे ये गाड़ी सिर्फ इसलिए नहीं पसंद आती क्योंकि इसमें थ्री सिलेंडर का इंजन आता है और इतना रिफाइंड इंजन है नहीं, क्योंकि जो लोग बलेनो चला चुके हैं या जो लोग i20 चला चुके हैं वो अल्ट्रोज़ को शायद पसंद नहीं करेंगे क्योंकि रिफाइनमेंट नहीं है इसके इंजन में। बाकी पावर डिलीवरी वगैरह काफ़ी अच्छी है इस गाड़ी की, और इस रेंज में आपको एक्सी और एक्सएम पेट्रोल मिल जाएगा। डीजल भी इसमें आता है, बट डीजल इसका अराउंड Seven lakh eighty thousand on road Delhi में स्टार्ट होता है, तो फिर उसको तो हम कंसिडर करेंगे नहीं। तो इस इस लिस्ट में अभी तक हमने सारे पेट्रोल का इसको ही कंसिडर किया, तो 1.2 लीटर का थ्री सिलेंडर इंजन इसमें आता है। एक्सी मॉडल जो है ये करीब सवा छः लाख का दिल्ली में ऑन रोड मिल जाता है, जिसमें आपको सारे नॉर्मल फीचर्स मिल जाते हैं, A B S, E B D, दो पावर विंडो, दो स्टेयरिंग, दो सॉरी दो स्टेयरिंग नहीं, पावर स्टेयरिंग और दो एयरबैग आपको मिल जाता है। डिजिटल मीटर इसके अंदर आपको मिलेगा और डुअल टोन इंटीरियर इसके अंदर आपको मिलता है। बाकी अगर एक्सएम पेट्रोल की बात करें तो वो करीब सात लाख दस हज़ार का ऑन रोड दिल्ली में मिल जाता है। एक्सी के तो सारे फीचर्स मिलते ही हैं और उसमें आपको म्यूजिक सिस्टम बढ़ा के देते हैं और चारों पावर विंडो देते हैं। बाकी इसका फोर्ड figo जितना ही कर्वेट है one zero three six K G इसके अंदर आपको कर्वेट मिल जाता है। माइलेज ये अराउंड सोलह की निकाल के देती है। और this is the only hatchback जो क्रूज़ कंट्रोल देती है, मतलब फर्स्ट हैचबैक ये थी जिसने क्रूज़ कंट्रोल निकाला था। इसके टॉप टॉप वेरिएंट्स में आता है, बट अब आई ट्वेंटी भी आई ट्वेंटी में भी आने लग गया है, तो फिर आप कंसिडर कर सकते हैं i20 को, but i twenty is a bit expensive. बाकी अगर बात करें इसके लुक्स की तो इसके लुक्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, काफ़ी ज़्यादा बोल्ड हैं और बिल्ड क्वालिटी में तो कोई शक ही नहीं है। तो जो लोग बिल्ड क्वालिटी को प्रेफरेंस देते हैं अब माइलेज, वो बहुत प्यार से मतलब अल्ट्रोज़ पे जाता है। जिनकी फर्स्ट कार होती है वो तो मतलब आंख बंद करके अल्ट्रोज़ पे जाते हैं। तो फिर Altroz is the car which is leading in this segment. मतलब अभी हो सकता है उसकी सेल ज़्यादा ना हो, बट बेस्ट कार इस सेगमेंट में वही है। तो यही था दोस्तों आज की इस वीडियो में। आप देख के बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। अपना जो रिव्यू है वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें और लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें इस वीडियो पे। मिलता हूँ आपसे ऐसी एक और इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।
I know you gonna dig this.